क्या ममा ये प्रशाद है ये तो बिस्केट है ना मंदिर में बिस्केट रखने से वो प्रशाद बन जाएगा हरे क्रिश्ण आप सबका स्वागत है इस कौन वीकानेर के उफिश्यल यूट्यूब चानल पे तो आज हम एक बहुत इंपॉर्टिन टॉपिक पर डिस्केशन करन कि खाना प्रशाद कैसे पनता हैं? How food becomes sacred? ये सवाल तो हम सब्का बच्पन से जी है के खाने की प्लेट हम मंधे में रखते हैं और वह प्रशाद किसे बन गया? तो आज हम इसे पर चर्शा करने वाले हैं कि खाना किसी processing house में बन रहा है, किसी food factory में बन रहा है. But नहीं, actually God is so loving कि वो क्या करते हैं? वो nature में grains को grains में convert कर रहते हैं. और जब हम उन्हें खाना offer करते हैं, it's just a practical way of saying him thank you कि उन्होंने nature में कुछ ऐसी arrangement करी कि grains को grains में convert कर दिया. इसलिए उन्हें thank you बोलने के लिए हम practically उनके सामने offer करते हैं भोगा और फिर उसको पाते हैं. अब usually हमारे वेदिक कल्चुर में ऐसा tradition था कि हम खाना खाने से पहले भगवान जी को thank you करते थे कि thank you God for giving us food. तो में इस एक छोटी सी prayer होती थी thank you God for giving us food, thank you God for everything. तो हम ये सब values जीरे जीरे बूल रहे हैं. So it's just a way of saying thank you to God for his mercy के उन्होंने rain को grain में convert कर दिया. अब चब उन्हें खाना offer करते हैं तो होता क्या है कि उन्हें अच्छा रखता है. जैसे अगर एक parent है वो अपने बच्चों को कुछ chips लेके दे रहे हैं. तो पैसे किसने खर्चे? Parents ने. Chips लेके किसने दिये? Parents ने. अब बच्चा सिरफ इतना होल दे कि वापा आप एक chips खालो. ममा आप खालो. तो parents को बहुत अच्छा फील होता है. Similarly, खाना सब भगवान ही बना रहे हैं. हम उनको बस offer करते हैं कि पहले आप खाओ. तो उन्हें इससे अच्छा फील होता है. तो अभी तक हमने टू पॉइंट्स देखे. एक तो हम उन्हें थांक्यू बोल रहे हैं. कि उन्होंने नेचर की कुछ ऐसी अर्रेंजमेंट करी है कि रेंस को ग्रेंस में convert कर दिया. And secondly, हम उनको एक तरह से offer कर रहे हैं कि पहले आप खाओ. और इससे उन्हें अच्छा लगता है. अब जैसे हम देखते हैं कि हम घर में कुछ भी निया बनाते हैं चोले बटूरे बना लिए, कुछ हलबा बना लिया. तो हम अपने नेबर्स को वो चीज देखर आते हैं कि आंटी आप ये ट्राइ करो, मैंने आज ही बनाया हैं. तो जब हम उन्हें वो डबबा पैक करके देते हैं तो वो हमें खाली डबबा वापिस नहीं करते हैं. वो उसमें कुछ स्वीट भर देंगे, कुछ चावल भर के वापिस करेंगे. तो similarly, जब हम भगवान के घर जाते हैं, जब हम मंदिर में जाते हैं, जो भगवान का घर है, तो हम प्लेट सजा कर उसमें खाना डाल कर लेके जाते हैं. तो भगवान क्या करते हैं? उसे हमें वैसे का वैसा वापिस नहीं करते हैं उसके अंदर अपनी love, अपनी mercy, अपनी कृपा भरके देते हैं वापस तो similarly जैसे आप किसी इंसान को देने जाते हो कुछ तो आपको खाली डबा वापिस नहीं करता तो भगवान भी हमें सिरफ जो हमने offer किया वो offer नहीं करते हैं वापस हमें नहीं देते उसके अंदर अपनी अब कुछ लोगों का ये भी सवाल रहता है कि हमने तो दो चपाती रखी थी प्लेट में और दो की दो ही वापस उठा के लाए मंदर से तो भगवान नहीं क्या खाया तो हम जैसे कि चानते हैं भगवान omnipotent है omnipotent का मतलब होता है he is all powerful जैसे हम अपनी आंखों से सिरफ देख सकते हैं हम अपनी मूँ से खाते हैं हाथों से काम करते हैं तो हमारी हर एक औरगन एक specific काम के लिए है लिकिन भगवान की सारी की सारी organs हर एक काम कर सकते हैं वो अपनी आंखों से भी खा सकते हैं इसलिए वो omnipotent है तो इस omnipotent को डिस्क्राइब करने के लिए ब्राह्म सामिता में एक श्रोख है 5.32 अंगानियस्यसकलेंद्रे वितिमान्ति पश्यंति पान्ति कल्यांति चेरम जगान्ति आनंद चिन्मे सत उज्वल्वे ग्रहस्याव गोविंदाम आदिपुरुशाम तामहां भजामी गोविंदाम आदिपुरुशाम तामहां भजामी तो इस omnipotent को हम practically अपनी लाइफ में देख सकते हैं जब भगवान अपनी आँखों के तुरू हमारा ओफर किया हुआ भोगा पाते हैं अब हमने ये सब सुन लिया ये सब theoretical हो गया तो हम इसे practical है अपने लाइफ में कैसे बनाओ भगवान जी को बस हाद चोड़के बोलो के भगवान जी मैंने आज ये आपके लिए बनाया है पहले आप खाओ It's just these two lines मैंने आपके लिए बनाया है और पहले आप खाओ और वो इसी से आप पे बहुत जादा खुश हो जाएंगे और अपनी सारी की सारी मुर्सी अपना सारा का सारा लव उस खाने में डाल देंगे और वो क्या बन जाएगा? राइट प्रशाद तो आप भी ये ट्राइ करिए और इसी प्राक्टिकल इंप्लिमेंट करिए तब तक I'll enjoy my प्रशाद हरे कृष्णा इस मीडियो को लाइक करें और जादा जादा शेयर करें और हमारे चानल को सब्सक्राइब करें हरे कृष्णा